Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ बात करने वाली हूँ numbers के ऊपर। जी हाँ, आज हम बात करेंगे काउंटिंग के ऊपर। बहुत सारे पेरेंट्स की ये प्रॉब्लम होती है कि उनको अगर बच्चों को पर्टिकुलर कोई नंबर राइट डाउन करवाना है तो बच्चे उसको नहीं लिख पाते हैं। जैसे आप बच्चे को काउंटिंग सिखा देते हैं रनिंग में वन से लेकर के हंड्रेड तक, तो बच्चा उसको रनिंग में वन से लेकर के हंड्रेड तक पूरा लिख लेता है। लेकिन अगर आप एक पर्टिकुलर नंबर बच्चे को बोलते हैं लिखने के लिए, जैसे बेटा सिक्स लिखो या फिर ट्वेंटी वन लिखो या फोर्टी लिखो, तो वो बच्चा लिखने में थोड़ा सा घबरा जाता है और उसको समझ नहीं आता है कि हमें कौन सा नंबर लिखना है। तो आज की वीडियो जो है हमारी वो पर्टिकुलर नंबर को किस तरीके से याद करना है उसके ऊपर है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बच्चे को डिवाइड कर कर के काउंटिंग सिखानी है। आपको ऐसा नहीं करना है कि बच्चे को वन से लेकर के फिफ्टी तक या वन से लेकर के हंड्रेड तक एक बार में ही सिखाना है। आप उसको डिवाइड करके सिखाइए, जैसे पहले वन से लेकर के टेन तक सिखाइए, फिर ट्वेंटी, फिर थर्टी, फिर फोर्टी, फिफ्टी, ऐसे करते करते हंड्रेड तक सिखाइए। तो पर्टिकुलरली नंबर के ऊपर आपको ज़ोर दे के बताना है बच्चे को कि यहाँ पे जो हमने numbers लिखे हैं ये हमारा सिक्स है, फाइव, एट, सेवन। इसको हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम एक वर्कशीट देख लेते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पे काउंटिंग आपको बच्चे को करवानी है, देन उसके बाद आपको इस तरह की वर्कशीट बना के देनी है बच्चे को। जैसा यहाँ पे हमने एक हार्ट का शेप बनाया है और यहाँ पे हमने क्लाउड बनाया है और हमने लिखा है यहाँ पे सर्कल ऑल दी नंबर सिक्स। तो यहाँ पे हमने कुछ numbers राइट डाउन किए हैं और बच्चे को हमें बोलना है कि जितने भी इसके अंदर सिक्स है उसके अंदर आपको सर्कल करना है। तो चलिए बच्चे से आपको बोलना है और हम देखते हैं यहाँ पे हमारे कितने सिक्स हैं। तो जैसा कि यहाँ पे हमें ढूंढना है कौन सा नंबर, नंबर सिक्स। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे है number eight, five, four, twenty, ten, thirty five, six. तो सिक्स यहाँ पे है तो हम सिक्स को सर्कल कर देंगे। उसके बाद हमारा सिक्स आएगा यहाँ पे एंड वन मोर सिक्स है हमारा यहाँ पे, यहाँ पे। तो क्या है, जब आप इस तरीके से बच्चे को बताएंगे तो उसको सिक्स के अलावा बाकी numbers की भी नॉलेज होगी। क्यों? क्योंकि आप रिपीटिशन करवा रहे हैं बच्चे से numbers को। नेक्स्ट यहाँ पे हमने सेम चीज़ रेडी की है, सर्कल ऑल दी एटीन numbers. आप ये पहले वन से लेकर के ट्वेंटी तक बच्चे के साथ कीजिए, फिर आप बच्चे के साथ numbers को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हमें एटीन नंबर ढूंढना है। तो एटीन नंबर है हमारा यहाँ पे fifty four, nine, three, eighteen, eighteen again आ गया है, twelve, nine two, ninety two, seven nine, seventy nine, seven zero, seventy and one eight, eighteen. तो यहाँ पे हमारा एटीन भी आ गया है। तो इस तरीके की जो वर्कशीट है आप बहुत सारे numbers को मिला के भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप पिक्चर ड्रॉ कीजिए और वहाँ पे आप लिखिए circle all the numbers six, twenty two and ten, यानी कि एक नंबर के साथ साथ आप और numbers भी दे सकते हैं। पहले आप वन नंबर के साथ इसको प्रैक्टिस करवाइए बच्चे से, एंड then आप फिर यहाँ पे numbers को जो है वो बढ़ा सकते हैं। जैसे यहाँ पे टेन ढूंढिए या फिर थर्टी टू ढूंढिए, इस तरीके से आप इसको आगे इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे एक वर्कशीट रेडी की है जिसमें हमने इसको टाइटल दिया है what comes before. What comes before का इसका मतलब यह है कि इन नंबर से पहले कौन सा नंबर आएगा। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं हमने सबसे पहले नंबर को लिखा है टू, तो टू से पहला कौन सा नंबर आएगा, तो ये बच्चे को मालूम होना चाहिए कि टू से बिफोर यानी कि पहले कौन सा नंबर आएगा। तो हमारा नंबर आएगा टू से पहले वन। अब बच्चे को दोनों numbers की नॉलेज हो गई, वन भी और टू भी। तो आप इसको इस तरीके से बोल सकते हैं, वन के बाद क्या आएगा बच्चों, टू। किस तरीके से लिखना है, इस तरीके से लिखना है। और टू से पहले कौन सा नंबर आएगा, ये तो दोनों नंबर हो गए। नाइन से पहले आता है एट, उसके बाद आ गया फोर, फोर से पहले आएगा थ्री, टेन, टेन से पहले आता है नाइन। तो इस तरीके से आप बच्चे से इन सारे numbers को लेकर के बोल सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है यहाँ पे what comes after, यानी कि इन numbers के बाद वाला नंबर कौन सा है वो हमें बच्चे से कह के लिखवाना है। तो टू नंबर हमारा किस तरीके से लिखा जाएगा, इस तरीके से, और टू के बाद आता है हमारा थ्री। तो आप ये अगर जितनी प्रैक्टिस आप बच्चों को करवाएंगे उतना ही बच्चों को numbers जो हैं वो रिमेंबर रहेंगे। एट के बाद आता है हमारा नाइन, सिक्स के बाद आता है सेवन, यहाँ है फिफ्टी, फिफ्टी के बाद आएगा fifty one, seventeen, eighteen, eighty nine, ninety. अब यहाँ पे एक और वर्कशीट है हमारे पास, सर्कल दी रॉन्ग नंबर। ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है बच्चों को numbers को समझाने का कि कौन सा नंबर करेक्ट है और कौन सा नंबर जो इसमें है वो रॉन्ग नंबर है। तो यहाँ पे हमने कुछ numbers राइट डाउन किए हैं और उसमें हमने एक नंबर जो है वो गलत लिखा है, यानी कि रॉन्ग लिखा है। तो चलिए देखते हैं हमारा कौन सा रॉन्ग नंबर है। यहाँ है हमारा नंबर फोर, फोर, फोर। ये नंबर हमारा फोर नहीं है क्योंकि ये हमने उल्टा है। कई बार बच्चे क्या होता है ना, जब लिखते हैं तो बच्चे उसको रिफ्लेक्शन में लिखते हैं, यानी कि जैसे हम मिरर में देखते हैं ना तो वो उल्टा दिखाई देता है, वैसे लिखते हैं। तो ये भी एक तरीका है बच्चे को नंबर को याद रखने का, और साथ ही साथ उसको ये डिफ्रेंशिएट पता चलेगा कि कौन सा नंबर सही है, किस तरीके से उसको लिखना है। थ्री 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 थ्री, लेकिन ये थ्री उल्टा है तो ये रॉन्ग है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम यहाँ पे सिक्स सिक्स, ये गलत है, इस पर हम सर्कल लगा देंगे। फाइव, ये रॉन्ग है। फाइव फाइव, ये ठीक है। एक और है हमारे पास वर्कशीट जिसमें हमने थोड़ा सा इसको रिवर्स किया है। करेक्ट द राइट वन, यहाँ हमने लिखा था जो रॉन्ग है उस पर सर्कल करना है, और यहाँ पे जो हमने numbers लिखे हैं जो राइट है उसके ऊपर हमें टिक मार्क लगाना है या फिर सर्कल करना है। तो यहाँ पे हमें देखना है कि कौन सा नंबर जो है वो राइट है। सेवन सेवन, ये रॉन्ग लिखा है, ये भी राइट है, ये रॉन्ग है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कौन सा हमारा राइट है। सेवन ये भी सेवन ठीक लिखा है, ये रॉन्ग है, ये भी सेवन राइट है। अब हमारा है next number three, right wrong wrong right and wrong. Next है यहाँ पे one one wrong wrong wrong, तो यानी कि ये ठीक है। तो इसी प्रकार से आप बच्चे को और भी numbers दे सकते हैं, जिससे आपका जो बच्चे का नंबर रिकग्नाइजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा और आपके बच्चे को आगे कभी भी फ्यूचर में प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो आई होप आज की जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को। Thank you so much, thanks for watching.